नमस्कार दोस्तों, RCN job news channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आप देख रहे हैं उनतीस जुलाई की प्रमुख खबर। पहली खबर नई शिक्षा नीति को लेकर है। मोदी सरकार ने नई शिक्षा नीति को मंजूरी दे दी है। आज कैबिनेट की बैठक में इस पर फैसला लिया गया। कैबिनेट की बैठक में लिए गए फैसलों के संबंध में जानकारी केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से दी है। उन्होंने बताया है कि चौंतीस साल बाद भारत की नई शिक्षा नीति आई है। स्कूल कॉलेज की व्यवस्था में बड़े बदलाव किए गए हैं। अब आइए जान लेते हैं कि कौन-कौन से सुधार और बड़े बदलाव किए गए हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय यूजीसी और एआईसीटीई को एक साथ मिलाने की तैयारी कर रहा है। इसमें एक रेगुलेटरी बॉडी बनाई जाएगी और मौजूदा रेगुलेटरी बॉडी को नए रोल में लगाया जाएगा। पूरे उच्च शिक्षा के लिए national higher education regulatory authority का गठन किया जाएगा। और दूसरा जो है सुधार, बोर्ड परीक्षा का पुनर्गठन। नई शिक्षा नीति में बोर्ड परीक्षाओं को लेकर बड़ा बदलाव किया जा सकता है। छात्रों के मुताबिक कोर्स चुनने की आज़ादी हो सकती है। स्किल पर खास ध्यान दिया जाएगा। सबसे बड़ा बदलाव परीक्षा के तौर तरीकों में किया जा सकता है। ऐसा हो सकता है कि छात्रों को साल में परीक्षा के लिए दो या तीन बार मौका मिले ताकि वे दबाव से खुद को बचा सके। बोर्ड की एक परीक्षा के बजाय सेमेस्टर प्रणाली की सलाह दी जा सकती है। इस पर भी विचार चल रहा है। आरटीआई एक्ट में भी बदलाव हो सकता है। अब आरटीआई एक्ट क्या है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। 6 से 14 साल के बच्चों के लिए अधिकार का कानून अर्थात आरटीआई बनाया गया था। इसमें मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान है। इस कानून के तहत हर स्कूल के प्रबंधन को इस श्रेणी के छात्रों के लिए कुछ सीटें रिजर्व रखनी होती हैं। अब सरकार इसमें प्री प्राइमरी एजुकेशन को भी शामिल कर सकता है, अर्थात ग्रेड 9 से 12 तक भी मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान हो सकता है। इस हिसाब से यह 18 साल तक लागू हो सकता है। देखिए, अब बहुत बड़ा बदलाव है। अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है। क्षेत्रीय भाषाओं पर भी सरकार जोर दे सकती है। सरकार की मंशा साफ झलक रही है। जो जानकारी प्राप्त हुई है कि क्लासिकल लैंग्वेज पर सरकार जोर दे सकती है। स्कूलों में संस्कृत के अलावा उड़िया, तेलुगु, तमिल, पाली और मलयालम भाषाओं को शामिल किया जा सकता है। यह प्रावधान क्लास सिक्स से एट तक किया जा सकता है। इसके अलावा देश में वैश्विक विश्वविद्यालयों के कैंपस खोले जाने की इजाज़त दी जा सकती है। प्रोफेशनल कोर्स में भी बड़ा बदलाव किया जा सकता है, जो जानकारी प्राप्त हुई है। अगर आप बीएड इंटर की बात करेंगे तो चार वर्ष का होगा, ग्रेजुएशन की बात करेंगे तो दो वर्ष का होगा और पोस्ट ग्रेजुएट की बात करेंगे तो एक वर्ष का होगा, जो नई शिक्षा नीति में शामिल किया जा सकता है, जो बड़े बदलाव किए जा सकते हैं। एमफिल और पीएचडी में भी बड़ा बदलाव किया जा सकता है और जो परीक्षाएं होती हैं उसे सेमेस्टर वाइज डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें सेमेस्टर वाइज नहीं होता है, वार्षिक परीक्षाएं होती हैं, उसे सेमेस्टर वाइज डिवाइड किया जा सकता है। और इंटर तक के शिक्षकों के लिए टेट लागू हो सकता है।
तो जो बड़े बदलाव थे उसके संबंध में मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई है। आगे कोई मुझे जानकारी प्राप्त होगी नई शिक्षा नीति के संबंध में तो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी। दूसरी बड़ी खबर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में आज भर्ती परीक्षा परिणाम को लेकर बैठक हुई है। आज परिणामों पर चर्चा की गई है। पहला परिणाम है युवा कल्याण अधिकारी, इसके संबंध में चर्चा हुई है। इसका भी परिणाम जल्द आएगा, पूर्ण संभावना कि अगस्त माह में जारी कर दिया जाए। दूसरा परिणाम था गन्ना सुपरवाइजर पार्ट टू, जिसका फाइनल परिणाम आना है। तीसरा परिणाम था सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2016, इसका भी परिणाम जारी होगा, पूर्ण संभावना है कि अगस्त में आ जाएगा। देखिए आठ जो भर्ती परीक्षा परिणाम हैं, कनिष्ठ सहायक 2019, कंप्यूटर ऑपरेटर 2016, अशुलिपिक 2016, कनिष्ठ लिपिक 2016 और साथ ही साथ होम्योपैथिक फार्मासिस्ट 2019 सहित आठ भर्ती परीक्षा परिणाम के संबंध में चर्चा की गई है। तो आप लोग धैर्य बनाए रखें, अगस्त माह में परिणाम जारी होगा। पूर्ण संभावना है कि कल एक परिणाम आ जाए, संभावना है, एकदम कंफर्म नहीं है। खादी ग्रामोद्योग की, तो इसके संबंध में अभ्यर्थियों ने कई बार जानकारी मांगी थी, फार्मासिस्ट के संबंध में कई बार जानकारी मांगी थी। तो जैसे जैसे मुझे जानकारी प्राप्त होती है वैसे वैसे मैं आपको जानकारी देता हूं। आज परिणाम नवंबर माह तक जारी किए जाएंगे। मैं आपको साफ साफ बताना चाहता हूं, अगस्त से लेकर नवंबर माह तक ये आठों परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। एग्रीकल्चर टेक्निकल असिस्टेंट का परिणाम अगस्त या सितंबर माह में आ सकता है। तो आगे आप हमारे साथ बने रहें इसी प्रकार की जानकारी के लिए। कोई जानकारी मुझे आगे प्राप्त होगी तो इस चैनल के माध्यम से आपको दी जाएगी।